Hello friends, good morning, welcome to RY nursing classes. आज हम बात करेंगे UPPSC की तरफ से जो male staffnurse के लिए vacancy आई है, तो दोबारा से 2017 में आई थी फर्स्ट टाइम, फिर उसी को री एडवर्टाइजमेंट किया गया है 2022 में, दोबारा उसको निकाला गया है। फाइव कितना पोस्ट है, 558 पोस्ट पे, तो वो इंक्रीज़ या डिक्रीज़ हो सकता है पोस्ट। तो उसके बाद उसका मैं सेकेंड वीडियो लेकर आई हूँ। फर्स्ट वीडियो मैंने आ, आपने देखा ही होगा, तो जिन्होंने नहीं देखा है वो जाके RYnursingclasses के यूट्यूब चैनल पे जाके देख सकते हैं वीडियोस में, और या फिर RYnursingclasses का जो मेरा टेलीग्राम चैनल है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, आप वहाँ से भी जाके इसका पीडीएफ देख सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज आज मैं बताऊंगी एग्ज़ाम पैटर्न्स क्या है। जो staffnurse थोड़ा सा इसमें मॉडिफिकेशन हुआ है, जो ये एग्ज़ाम होगा वो टू पार्ट में होगा, टू स्टेज में होगा। फर्स्ट स्टेज प्रिलिमिनरी होगा, टेस्ट होगा, और सेकंड मेंस होगा। तो दो एग्ज़ाम होगा। तो फिर जो फर्स्ट एग्ज़ाम में जो क्वालिफाई रहेंगे वो सेकंड एग्ज़ाम देंगे। तो चलिए देखते हैं। तो मैंने ये सब तो बता दिया था, क्या एप्लीकेशन फ़ी लगेगा, क्या एज लिमिट्स है, क्या पोस्ट है, कितने डिपार्टमेंट है, तो ये सब तो मैंने आपको बत, मैं आपको बता चुकी हूँ। तो आज हम देखेंगे ये सब जो है, चलिए इसको मैं बाद में बताती हूँ। ये हम देखते हैं syllabus के बारे में। तो ये देखो आप, ये है syllabus. तो इसमें प्लान ऑफ प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो कि जनरल नॉलेज आएगा, जो कि थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप, और जनरल हिंदी जिसके ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप, और मेन सब्जेक्ट nursing जो रहेगा वन ट्वेंटी क्वेश्चंस रहेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप। तो टोटल जो है वन सेवेंटी क्वेश्चंस रहेंगे। एग्जामिनेशन पीरियड जो है वो two hours means one twenty minutes का होगा। टोटल मार्क्स एटी फाइव मार्क्स के होंगे, जैसा कि ये ट्वेंटी वन, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का पेपर हुआ है, जिसका documentverification हुआ है, बिल्कुल वैसे एटी फाइव मार्क्स के रहेंगे। और syllabus ऑफ प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, तो जो प्री एग्ज़ाम होगा, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो फर्स्ट एग्ज़ाम होगा उसका उसमें जो जनरल नॉलेज जैसे history of Indian, Indian national movement, India, Indian and world geography related questions रहेंगे, Indian polity and governance, constitution, political system, Panchayati Raj and public, ये जो क्वेश्चन रहेंगे। और इधर है, और nursing से, और इधर देखते हैं पॉलिसी, राइट्स इश्यूज ईटीसी से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे, Indian economy and social development से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे, current events of national and international importance, Indian agriculture, general science and elementary mathematics up to class tenth level.
ये जो है जनरल नॉलेज से है। अब जनरल हिंदी में कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं? वाक्य एवं वर्तनी शुद्धि, अनेक शब्दों के एक शब्द, तत्सम एवं तद्भव शब्द, तद्भव शब्द, विशेष और विश्लेषण पर्यायवाची शब्द। ये तो बिल्कुल वही है syllabus जो इस एग्ज़ाम में दिया था, जो अभी जस्ट documentverification हो रहा है, तो वही सब है। और nursing में एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी से आएंगे क्वेश्चन, फंडामेंटल ऑफ nursing से आएंगे, first aid, medical surgical nursing, psychiatric nursing, community health nursing, role of nursing personnel at various levels, midwifery and gynaecological nursing, paediatric nursing and professional trends and adjustment, microbiology, psychology, sociology, society, personal hygiene, environmental hygiene and community computer in nursing. तो ये सब जो syllabus है nursing का जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें से मैक्सिमम मार्क्स ये रहेंगे। कितने मार्क्स का रहेगा nursing का सब्जेक्ट का? 120 क्वेश्चंस रहेंगे और बाकी जनरल नॉलेज और general Hindi, general knowledge 30 questions रहेंगे और जनरल हिंदी के 20 क्वेश्चंस रहेंगे। ये और ये जो है प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन जो फर्स्ट एग्ज़ाम होगा उसके ये syllabus हैं। तो ये हो गए जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। जो फर्स्ट एग्ज़ाम होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और सेकंड वाला जो मेन एग्ज़ाम होगा वो ये देखो आप मेन एग्ज़ाम का ये syllabus है। तो मुख्य लिखित परीक्षा हेतु परीक्षा योजना, इसमें क्या है एग्ज़ाम पैटर्न, ये ऑब्जेक्टिव नहीं होगा, यह थ्योरी होगा, मतलब रिटन एग्ज़ाम होगा। इसमें पाठ्यक्रम मुख्य लिखित परीक्षा हेतु nursing विषय का पाठ्यक्रम प्रारंभिक परीक्षा की भांति ही रहेगा, मतलब वही सब आएगा, ये सब जो ऊपर दे रखा है। तो nursing के आपके रहेंगे मुख्य परीक्षा परंपरागत nursing विषय से आएंगे क्वेश्चन सेकेंड एग्जाम में, लेकिन ऑब्जेक्टिव नहीं रहेगा सेकेंड एग्जाम। सेकेंड एग्जाम जो है वो रिटन रहेगा, थ्योरी रहेगा। तो इसमें आपको क्या करना, प्रश्न पत्र जो कि एक रहेगा, समयावधि जो टाइमिंग रहेगी तीन घंटे की। जो प्रिलिमिनरी टेस्ट हो है एग्ज़ाम है वो दो घंटे का है, लेकिन जो मेन एग्ज़ाम होगा वो तीन घंटे का होगा। पूर्णांक जो 85 अंक रहेंगे, इसमें भी वही है, पचासी अंक के रहेंगे। परीक्षा योजना पूर्व पाठ्यक्रम के आधार पर nursing विषय परंपरागत प्रश्न पत्र की रचना हेतु प्रश्न पत्रों के स्वरूप एक एवं अंकों का विभाजन नियमित है। तो प्रश्न जो है वो आएंगे, वो दो खंड में आएंगे, दो पार्ट रहेंगे, खंड अ खंड ब। खंड अ में क्या रहेगा कि इसमें कुल पांच लघु उत्तरीय मीन्स छोटे प्रश्न रहेंगे, जो कि सभी प्रश्न करना अनिवार्य रहेगा। सभी प्रश्न आपको करने होंगे पांचों, और प्रत्येक प्रश्न जो है पांच अंक का रहेगा। अधिकतम समय सीमा 125, मतलब कि शब्द सीमा, सॉरी शब्द सीमा जो वर्ड है 125 वर्ड का होना चाहिए मैक्सिमम। तो और खंड ब में क्या रहेगा कि कुल में कुल छः दीर्घ उत्तरीय प्रश्न होंगे, मतलब कि खंड ब में कुल पाँच छः प्रश्न रहेंगे, सॉरी छः प्रश्न रहेंगे, जिसमें से आपको अभ्यर्थी को इनमें से कोई चार प्रश्न करने होंगे, जिसमें से केवल चार करने होंगे और प्रत्येक प्रश्न पंद्रह अंक का होगा और प्रत्येक एक प्रश्न जो है मतलब एक का आप आंसर करोगे तो वो पंद्रह नंबर का होगा, मतलब बड़ा क्वेश्चन रहेगा, बड़ा आंसर। कितना अधिकतम शब्द तीन सौ, मैक्सिमम तीन सौ वर्ड का आपको करना है, मतलब कि पूरा ये दो भाग में होगा। पहले में तो स्मॉल क्वेश्चंस रहेंगे जो कि पाँच पाँच नंबर के एक क्वेश्चंस रहेंगे, मैक्सिमम 125 वर्ड्स के आप लिख सकते हैं। और खंड ब में जो है छः क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से आपको चार करने होंगे और प्रत्येक पंद्रह अंक का रहेगा और वो मैक्सिमम तीन सौ वर्ड का रहेगा। तो ये हो गया। तो एक बार मैं आपको और क्लियर कर देती हूँ कि जो ये जो इसमें क्या हुआ है कि इसमें जो UPPSC की तरफ से male staffnurse की जो vacancy आई है, इसका जो प्लान ऑफ प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन दो एग्ज़ाम होगा, दो स्टेज में। एक प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम होगा जो कि प्री होगा, जिस जो कि दो घंटे का होगा और 85 मार्क्स के होंगे। और इसमें ये syllabus मैंने बता दिया। और सेकंड जो होगा वो तीन जो मतलब मेन एग्ज़ाम है, प्रिलिमिनरी जो फर्स्ट एग्ज़ाम हो उसमें जो पास होंगे वो मेंस देंगे। और मेंस में क्या है कि प्रति एक प्रश्न पत्र होगा, तीन घंटे का समय दिया जाएगा और अच्छा पचासी अंक का होगा, जिसमें से दो खंड में पेपर आएंगे, खंड अ खंड ब। खंड अ में पांच क्वेश्चन रहेंगे जो कि सभी अनिवार्य रहेंगे करने, पाँच पाँच नंबर के। और खंड ब में कुल छः क्वेश्चन रहेंगे, बड़े क्वेश्चन रहेंगे, एक आंसर पंद्रह, एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का रहेगा और अधिकतम तीन सौ वर्ड का आपको लिखना है। तो ये हो गया आपका। और ये वही है संविदा वालों के लिए जो इसमें भी वही चीज़ है जो अभी UPPSC में चल रहा है, बिल्कुल वही सब, जैसे कि है ना कि संविदा वालों के लिए जो यूपी के यूपी एनएचएम की तरफ से संविदा कर्मचारी हैं उनके तीन तीन मार्क्स पर ईयर जुड़ेंगे, टोटल पंद्रह मार्क्स रहेंगे। तो ये इसमें भी वही सेम है, तो उसमें भी ये नंबर जुड़ेंगे, तीन नंबर पर ईयर मिलेगा इस एग्ज़ाम में भी। और इसमें देखो जैसे कि इसमें दिया था ना साइन फोटो ऐसे लगाना, अटेस्टेड ऐसे करना है, सिग्नेचर यहाँ करना है। और क्या है कि ये उत, ये जो जा, जाति प्रमाण पत्र बनाने का जो फॉर्मेट दे रखा है ये आप देख लेना, बिल्कुल ऐसे बनवाना है। उत्तर प्रदेश के अन्य पिछड़े वर्ग के लिए जाति प्रमाण पत्र ये फॉर्मेट है दे रखा है। ये डिसेबिलिटी का फॉर्मेट है। ये हो गया आपके पूरी जानकारी। तो चलो फ्रेंड्स, ये हो गया आपकी पूरी जानकारी। तो उत्तर प्रदेश UPPSC की तरफ से जो vacancy आई है male staffnurse की, तो आपको पूरी जानकारी आई होप मैंने अपने अकॉर्डिंग दे दी है। मुझे नहीं लगता कि कुछ बाकी रह गए हैं। तो अगर कुछ बाकी रह गए होंगे तो कुछ आपको पूछना हो, कमेंट करना हो तो आप आ, मतलब कि आ, आप कमेंट कर सकते हो, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगी। चलो तब तक के लिए thank you, all the best. तो आप ये फॉर्म भरना ज़रूर भरना, पढ़ाई करना और ज़रूर होगा। आई प्रे, मैं विश करूँगी, प्रे करूँगी कि आपका सिलेक्शन ज़रूर हो इसमें। तो आप पढ़ाई करो और प्लीज़ अगर कोई बेनिफिट मिल रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को दबा देना ताकि जल्द जल्दी से आपको नोटिफिकेशन मिल सके जब भी मैं वीडियो डालूँ। तो आप प्लीज़ लाइक कर दो, शेयर कर दो। Thank you, thank you friends, all the best.